हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे channel my family garden in home में। और दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी gardening भी बढ़िया चल रही होगी। और दोस्तों देखिए जैसा कि बारिश होने लगी है, लेकिन अभी हमारे यहाँ नहीं हुई है और बिना बारिश के पौधे देखिए। और मैं आज का वीडियो शुरू करती हूँ इन प्यारे प्यारे फूलों के साथ। तो देखिए बहुत ही प्यारे फूल खिले हुए हैं, ये पूरे इस टाइम के सबसे अच्छे फ्लावर्स हैं। इस टाइम पे बहुत अच्छे इसमें फूल आते हैं। आप सभी के Garden को बहुत अच्छा और खूबसूरत बना देते हैं। मॉस रोज़ देखिए बहुत ही प्यारा खिला हुआ है। और इस तरीके से देखिए ये सारे पौधे एक साथ रखे हुए हैं। गर्मी की वजह से हमने साथ में भी रखे थे और इनमें फ्लावरिंग होती है तो बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पे भी कुछ रखे हुए हैं और ये हमने देंथस वगैरह रखा हुआ है क्योंकि इनको हमने स्टोर करके रखा हुआ है और पिछले बार कटिंग भी बहुत सारी तैयार किया है तो कटिंगों को भी रखा हुआ है एक साथ। और देखिए ये पौधा हमने कटिंग से लगाया हुआ है तो ये भी बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है, कटिंग भी बहुत अच्छे से लग जाती हैं। तो देखिए और ये हमने पिछले साल कनेर की कटिंग लगाई हुई थी और एक साल अभी बरसात के अभी बरसात आई है, एक साल अभी नहीं हुआ है इन कटिंग को लगाए हुए, लेकिन देखिए इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है, कितने बड़े पौधे हो गए हैं और ये परमानेंट प्लांट हैं तो हमने इन्हें ग्रो बैग में लगाया हुआ है। और देखिए ये क्यारी में लगे हुए हैं कुछ पौधे, बहुत ही अच्छे दिखते हैं, खासकर इस मौसम में आपका Garden बहुत प्यारा दिखता है। दोस्तों आप सभी लोग देखे होंगे कि जब बारिश का मौसम आता है तो हमारे सारे पौधे खिल उठते हैं। और देखिए यहाँ पे लगा हुआ है इस तरीके से भिंडी और भुट्टा। और देखिए ये मैरीगोल्ड का प्लांट है और देखिए बहुत अच्छे इसमें फूल आ रहे हैं, गेंदे का पौधा और सारे पौधे में फूल इस समय आ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे लगी हुई है भिंडी, तो बहुत अच्छी gardening चल रही है। जो हमारी समस्या थी, जो दिक्कत थी दिक्कत थी वो समय अब निकल चुका है दोस्तों। हमें प्लांट थोड़े से बचाने में दिक्कत होती गर्मियों में, फाइनली गर्मी निकल चुकी है, अब बारिश का मौसम है, अब पौधों में कोई दिक्कत नहीं हो होगी। अभी तक अब जो आपने पौधे बचा लिए हैं, अगर आपके पौधे गर्मी से बच गए हैं तो अब आपके पौधे नहीं ख़त्म होने वाले, नहीं मरने वाले, क्योंकि थोड़ी सी जो दिक्कत परेशानी होती है वो गर्मी में ही होती है, इसके बाद नहीं होती है। देखिए इस तरीके से हमने कुछ कटिंग्स जो हैं लगा लगा के रेडी करके पौधे तैयार किए हुए हैं। और यहाँ पे लगा हुआ है हमारा, देखिए ये ग्रो बैग में मुनगा लगा हुआ है पंद्रह बाई पंद्रह के ग्रो बैग में। और देखिए इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। अभी इसको दो दो या ढाई महीने हुआ है और देखिए इसकी ग्रोथ देख सकते हैं इतने कम समय में।
देखिए काफ़ी सारी ब्रांचेस भी निकली हुई हैं और इन ब्रांचेस में हमने जो मेन ब्रांच निकली थी उसको कट कर दिया है। तो उसको कट करने के बाद बहुत सारी साइड ब्रांचेस निकल रही हैं। इससे हमारा पौधा बहुत अच्छा बनेगा, सारी बहुत सारी ब्रांचेस रहेंगी और ज़्यादा बढ़ेगा भी नहीं। और देखिए यहाँ पे हमने गमले में लगाया है नींबू और ये दोस्तों बीस रुपए का नींबू का पौधा हमें मिला था। ये सरकारी नर्सरी से लाए थे हम लोग। और देखिए इसमें नींबू आना स्टार्ट हो गए हैं और बहुत अच्छा साइज़ आया है नींबू का। जो साइज़ भी आया है तो बढ़िया सा साइज़ है, छोटा छोटा नींबू नहीं आया है, काफ़ी अच्छे नींबू आए हुए हैं। हालाँकि इस बार ज़्यादा रुके नहीं, बहुत सारे नींबू आए थे छोटे छोटे, लेकिन बाकी झड़ गए। वो भी हमारी गलती की वजह से हमने इसको नेट के नीचे रखा था, जबकि नींबू को बिल्कुल नेट के नीचे रखना नहीं चाहिए, इसको फुल सनलाइट चाहिए होती है। मैंने कई वीडियो में अपने बताया है कि नींबू को पूरा धूप चाहिए, पूरी दिन की धूप चाहिए नींबू को, तब अच्छी ग्रोथ होती है। तो हमने इसको छाया में रखा और छाया में रखने की वजह से काफ़ी बड़े बड़े नींबू बनने के बाद झड़ गए थे। तो इस तरीके से भी होता है दोस्तों कई बार कि हम gardening करते हैं, फिर उससे जो अनुभव होते हैं हम उसी से सीखते हैं। और ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ हमारा मीठी नीम का पौधा, ये भी गमले में लगा हुआ है। इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो रही है। हमने इसको प्रून किया था और रूट बॉन्ड हो गया था, तो उसके बाद पौधे की ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके पौधे भी काफ़ी पुराने हैं तो दोस्तों एक बार उनको पलट करके देख लीजिएगा, क्योंकि जब हम ज़्यादा पुराने पौधे हो जाते हैं, पानी वगैरह नहीं घुसता, तो उसके लिए यही ऑप्शन बचता है कि आप गमले से पौधे निकालें और उसको चेक करें कि नीचे जड़ें तो नहीं बंध गई हैं एक साथ, और फिर उसको कट करके नई मिट्टी डालें। तो इससे पौधों की ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छी होने लगती है। यहाँ पे ग्रो बैग में लगी हुई है भिंडी और देखिए काफ़ी अच्छी ये भिंडी ग्रोथ कर रही है। और यहाँ पे लगा हुआ है मक्का और नीचे लगा हुआ खीरा। काफ़ी सारे खीरा आ रहे थे, लेकिन तेज़ गर्मी की वजह से थोड़ा सा पत्ते उसके झुलस गए हैं। और देखिए कुछ इस तरीके से पौधे लिपटे हुए हैं। और यहाँ पे लगी हुई है लौकी। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद जो लौकी अभी जो फूल आ रहे हैं तो जो फल में कन्वर्ट नहीं होते हैं, लौकी की आप फुन्नी कट कर देते हैं तो जिससे फूल फल में कन्वर्ट होने लगते हैं। और देखिए यहाँ पे भी हमने बाद में ग्रो बैग में भिंडी लगाई हुई है, इसकी भी ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छी हो रही है।
और ये देखिए हमारी ये भिंडी भी बहुत अच्छी हो रही है। तो इस तरीके से आप भिंडी भी लगा सकते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें इस समय लगा सकते हैं। अब बारिश का मौसम आने वाला है। देखिए हमने कुछ भुट्टा लगाए हुए हैं तो भुट्टा भी बहुत अच्छे से हो रहे हैं। तो देखिए हाँ यहाँ पे अरबी लगी हुई है दोस्तों। तो इस तरीके से हमने छोटे छोटे भी कुछ पौधे लगा दिए थे, बारिश के पहले लगा दिए थे। तो इनकी ग्रोथ इस तरीके से हो रही है, आप लोग भी लगा सकते हैं। और अब जो हमारे पौधे देख रहे हैं दोस्तों, सारे बिल्कुल पास पास में रखे हुए हैं, क्योंकि हमने गर्मी की वजह से इनको बिल्कुल पास पास में रख दिया था। अब बारिश ख़त्म, ये देखिए सारे एक साथ लगे हुए हैं, क्योंकि इनमें गर्मी कम लगे, गर्मी का असर कम हो, इसलिए हमने ऐसा लगाया था। अब इनको दूर दूर रखने का टाइम आ गया है, तो इनको आप अलग अलग भी कर सकते हैं। तो ये था मेरा आज का garden overview दोस्तों, कैसा लगा? ये देखिए यहाँ पे सारे पौधे रखे हुए हैं। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे अगर दोस्तों पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन जो मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच सके।